हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिजिक्स का अगला चैप्टर पढ़ा रहे हैं आपको, विद्युत। अपने फ्रेंड के पास, जिसके पास शेयर करना हो, आप शेयर कर दीजिए। चलिए हम पढ़ाते हैं विद्युत। बताइए विद्युत किसे कहते हैं, विद्युत आवेश किसे कहते हैं, बताइए। विद्युत आवेश वह होता है किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण वह उसमें विद्युत तथा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होने होने का गुण हो। ठीक, देखिए इसमें क्या कह रहा है आवेश। कह रहा आवेश परमाणु का एक मूल कण है, या धनात्मक भी हो सकता है और ऋणात्मक भी। परमाणु का, परमाणु में क्या क्या होते हैं, जैसे प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन से मिलकर बने होते हैं। ठीक है, इसको हम आवेश को किससे डिनोट करते हैं, क्यू से। क्यू बराबर क्या होता है, एन ई। ठीक है, एन बराबर क्या होगा, पदार्थों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या। एन बराबर लिख लीजिएगा आप, एन बराबर पदार्थों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या। ई बराबर क्या है, इलेक्ट्रॉन पे आवेश, जिसका मान होता है one point six into ten के पावर माइनस वन नाइन कूलाम होता है। ठीक है, आप इसको लिख लीजिएगा। इसका मात्रक सी होता है। यह एक आवेश कैसा राशि है, यह एक अदिश राशि है। कैसी राशि है, अदिश राशि है। ठीक है, आप इसको अच्छे से उत्पन्न लिख लीजिएगा नोट्स में। चलिए दूसरा देखिए क्या कह रहा है, समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। ठीक है, अगर ये समान है तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, यानी मान लीजिए ये अगर समान है तो ये दूर हटेंगे, एक दूसरे से दूर प्रतिकर्षित करेंगे। तीसरा क्या कह रहा है, समान आवेश एक दूसरे को, असमान आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। तो असमान जब रहेंगे तो ये दोनों आपस में आकर्षित करेंगे। देखिए क्या कह रहा है, कूलाम सी आवेश है, इसका एसआई मात्रक कह रहा है एक कूलाम, एक कूलाम आवेश बराबर six pound six into ten के पावर एटीन इलेक्ट्रॉनों में उपस्थित आवेश। एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है, अभी आपको पहले बताया ना, one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस या नाइनटीन सी ऋणात्मक आवेश। क्यू बराबर क्या होता है, एन ई। ठीक, क्यू, क्यू क्या है आपका, कुल आवेश।
कुल आवेश है आपका। क्यू क्या है? कुल आवेश। एन क्या है? <clears throat> इलेक्ट्रॉनों की संख्या। ई क्या है? एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश। आगे चलिए देखिए, कह रहे विद्युत धारा किसे कहते हैं? तो आवेश के प्रवाहित होने की दर को हम विद्युत धारा कहते हैं। इसे किसे डिनोट करते हैं? आई से हम प्रदर्शित करते हैं। विद्युत धारा बराबर क्या होता है? आवेश बटे समय। ठीक, आवेश को किससे डिनोट करते हैं? क्यू से, चाहे स्मॉल चाहे कैपिटल क्यू बटे टी। एस I मात्रक, धारा का एस I मात्रक क्या होता है? एम्पियर। क्या होता है? एम्पियर। ठीक है, एक एम्पियर बराबर क्या होता है? एक एम्पियर बराबर एक कूलाम बटे एक सेकंड। विद्युत आवेश दो प्रकार के होते हैं। आवेश कितने प्रकार के होते हैं? दो। पहला होता है आपका धनावेशित, पॉजिटिव वैल्यू, और दूसरा क्या होता है? Minus value. आपका हम आपको प्लस वैल्यू और माइनस वैल्यू का डिफिनीशन बता रहे हैं, आप इसको अच्छे से नोट्स बना लीजिए। देखिए, धनावेश किसे कहते हैं? पॉजिटिव। किसी पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों की कमी, किसी पदार्थ में जब इलेक्ट्रॉनों की कमी के कारण उत्पन्न आवेश को हम धनावेश कहते हैं। जब किसी चीज़ में हमें कमी महसूस होगी इलेक्ट्रॉन में तो वो क्या होता है? धनावेश होता है। ठीक, दूसरा ऋणावेश। किसी पदार्थ में इलेक्ट्रॉनों की अधिकता, अधिकता के कारण उत्पन्न आवेश को हम ऋणावेश कहते हैं। अधिकता जब किसी पे अधिक हो इलेक्ट्रॉन तो क्या होगा? इलेक्ट्रॉनों की अधिकता मतलब इलेक्ट्रॉन जिसमें अधिक हो तो ऋणावेशित होता है। आइए हम आपको धनावेश का एक एग्जाम्पल बताते हैं। एग्जाम्पल सुन लीजिए आप एक। यदि किसी कांच का छड़ है, ठीक, कोई कांच का छड़ है, छड़ को हम अगर रेशम, रेशम के कपड़े पर रगड़ते हैं तो कांच की छड़ पर इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाती है, जिस कारण कांच की छत धनावेशित हो जाती है। ठीक, ये आपका हो गया धनावेशित का। ऋणावेशित का ये एक बताते हैं आपको एग्जाम्पल। कह रहा एक एनोबाइट की छड़, क्या एबोनाइट, एबोनाइट की छड़, एबोनाइट की छड़ फर से रगड़ता, रगड़ा जाता है तो एनोबाइट की छड़ पर इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो जाती है, जिस कारण एनोबाइट की छड़ ऋणावेशित हो जाती है। ठीक, माइनस वैल्यू, ये आपका हो गया ऋणावेश। विद्युत धारा किसे कहते हैं? विद्युत, विद्युत धारा किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। लिख लीजिए, किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। इससे हम आई से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, आई बराबर क्या होगा? क्यू बाई टी होता है। आई बराबर क्या होता है? क्यू बाई टी। विद्युत धारा, विद्युत धारा मापन जो मापन करते हैं किससे करते हैं? आमीटर से। ठीक है, विद्युत धारा, विद्युत धारा का मापन हेतु आमीटर का प्रयोग किया जाता है। विद्युत धारा मात्रक क्या होता है? कूलाम प्रति सेकंड। कैसे देखो, आई बराबर क्या होता है? क्यू बाई टी। तो क्यू का होगा आपका कूलाम हो गया, उसके बाद टी क्या हो गया? समय। तो क्या हो गया? कूलाम बटे समय, अथवा एम्पियर भी हम इसको कह सकते हैं, इसके मात्रक को। आपका और आगे एक छोटा सा बता रहे हैं, एक मिली एम्पियर बराबर टेन पे पावर माइनस थ्री एम्पियर होता है। ठीक, और दूसरा क्या कह रहा है, एक और भी होता है, एक माइक्रो एम्पियर बराबर टेन के पावर माइनस सिक्स एम्पियर। अब इसको अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा।
चलिए क्वेश्चन आपको हम दे रहे हैं। मान लीजिए धारा आई बराबर कितना है? दो एम्पियर, ठीक। और इसमें आवेश क्या है? क्यू बराबर चार कूलम। तो आप इसमें टी बताइए। चलिए बताइए टी क्या होगा। तो अभी आपको सूत्र क्या बताए थे? आई बराबर क्यू बाई टी, आई बराबर क्यू बाई टी। क्यू का मान कितना है? फोर, और आई का मान कितना है? सॉरी टी निकालना है ना, तो आई बराबर क्या होता है? क्यू बाई टी। उसके बाद तो टी बराबर, क्योंकि हमें समय निकालना है ना, तो क्यू बाई आई हो जाएगा। और क्यू का मान कितना है? चार, और टी का मान कितना है? दो सेकंड। सॉरी ये धारा आई का मान टू एम्पियर है, तो क्या हो जाएगा? दो दूनी चार, यानी आपका क्या आ जाएगा? दो सेकंड आंसर आ जाएगा। चलिए एक क्वेश्चन और करिए। अगर मान लीजिए आपका धारा दिया है आठ एम्पियर और टी दे दिया है टू सेकंड, तो आपको क्यू निकालना है। चलिए बताइए। तो हम आपको सूत्र बताए हैं आई बराबर, तो आपका सूत्र क्या है? आई बराबर क्यू बाई टी। ठीक, इसी पे मान रख के आप उसको हल कर लीजिएगा। आगे कुछ और है, जैसे लिखा पदार्थों के प्रकार। पदार्थों के प्रकार कितने प्रकार होते हैं? तीन। पहला क्या होता है? चालक। दूसरा क्या होता है? अचालक। और तीसरा क्या है आपका? अर्धचालक। अर्धचालक। कंडक्टर, नॉन कंडक्टर्स और सेमी कंडक्टर्स। ठीक, अब बताइए चालक किसे कहते हैं?
चालक वे पदार्थ जिसमें आवेश का प्रवाह सुगमता से होता है, क्या होता है? चालक कहलाता है। जैसे उदाहरण लिख लीजिए, धातुएँ, अम्लीय जल, लवण आदि। ठीक, और अचालक किसे कहते हैं? अचालक, चलिए नोट्स में लिखिए, वे पदार्थ जिसमें आवेश का प्रवाह नहीं होता है अचालक कहलाते हैं। चालक में क्या होता है? आवेश का प्रवाह होता है। अचालक में आवेश का प्रवाह नहीं होता है। जैसे लकड़ी हो गया, लकड़ी में धारा नहीं, सूखी लकड़ी है तो उसमें धारा नहीं उत्पन्न होता, करंट नहीं उत्पन्न होता है। उसके बाद कांच हो गया आपका, रबड़ हो गया आदि, इस समय क्या होता है? करंट नहीं होता है। इसलिए कभी भी अगर लाइट वाइट कहीं करंट उतरे तो आप सूखे लकड़ी से या रबड़ से ही उसको छुड़ाने की कोशिश करिएगा। और सेमीकंडक्टर अर्धचालक, अर्धचालक किसे कहते हैं? वे पदार्थ जो सामान्य अवस्था में आवेश का प्रवाह नहीं करते, लेकिन पदार्थ का ताप बढ़ाने पर आवेश का प्रवाह करते हैं, क्या कहलाते हैं? अर्धचालक। ठीक, इसके दो एग्जाम्पल है, एक तो एस आई यानी सिलिकॉन, सिलिकॉन, और दूसरा क्या है? जर्मेनियम, जर्मेनियम आदि। ठीक है, विद्युत विभव किसे कहते हैं? विद्युत विभव, विद्युत विभव क्या होता है, चलिए बताइए। तो आप इसको नोट्स में लिख लीजिए। एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य को उस बिंदु का विद्युत विभव कहते हैं। इसको किसे वी से डिनोट करते हैं। ठीक, क्या हो गया? W by Q, W by Q. इसका मात्रक होता है जूल बट्टे कुलाम, या हम वोल्ट भी बोल सकते हैं। विद्युत विभव किसे कहते हैं? एकांक धनावेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य को हम विद्युत विभव कहलाते हैं। बी बराबर क्या हो जाएगा? W by Q, W joule और क्यू को कुलाम, तो क्या हो गया? जूल बटे कुलाम, या हम वोल्ट भी इसका मीटर कह सकते हैं, मात्रक जो होता है वोल्ट। तो बस आज इतना ही, इसके आगे हम कल आपको बताएंगे। आपको सूत्र फिर से दोहरा दे रहे हैं क्या क्या होता है। क्यू बराबर क्या हो जाएगा? एन इंटू ई, और दूसरा क्या बताएं हम? विद्युत धारा आई बराबर क्यू आई टी। उसके बाद तीसरा क्या होता है? विद्युत विद्युत विभव बी बराबर डब्ल्यू बाई क्यू। ठीक, इन सब का आपको मात्रक याद कर लीजिएगा। पहले का क्या हो जाएगा बताइए? कुलाम, ठीक है। दूसरा आपका हो गया कुलाम बटे सेकंड, और तीसरा का जूल बटे कुलाम होता है, इसको वोल्ट भी कह सकते हैं। तो आज का क्लास यहीं समाप्त होता है। अगर क्लास आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करते हुए जाइएगा और अपने फ्रेंडों के पास शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।